पब्लिक टीवी आपकी आवाज उतरप्रदेश के पूर मुख्य मंत्री कल्यान सिंग के निधन पर भाजपा काराले में शोक सभा आयुजित की गई स्वर्गे कल्यान सिंग के चित्र पर उश्पांजली अर्पित करके उन्हें श्रधा सुमन अर्पित किये गई इस मौके पर दो मिनट का मौन रख कर आत्मा की शांती के लिए इश्वर से प्राठना की गई उतरप्रदेश के पूर मुख्य मंत्री स्वर्गे कल्यान सिंग के निधन पर एक शोक सभा का आयुजित हुआ कारले में आयुजित सभा में भादपास जिलाद्यक्ष राजपाल चौहान ने कहा कि राष्ट के प्रती उनके योगदान को कभी भ़ाया नहीं जा सकेगा राममंदिर अंदोलन के दोरान उनकी ओर से कही गई बाते आज भी हमारी इसमिक्तियों में कैद है महानगर अध्यक्ष धर्मेदर नात्मिश्रा ने कहा कि हम उनके विचारों को आत्म साथ करते हुए उनके सपनों को साकार करने का हर संबप्रियास करेंगे बाल संदक्षान आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर विशिष गुपता ने कहा कि उनका निधन संपूर राष्ट के लिए अपून यक्षती है हम उन्हें कुशल प्रशासक के रूप में याद करते हैं खादी ग्रमोदोग गोड के उपात्य अक्षि गुपाल अंजान ने कहा कि वो राष्ट के प्रती सदा समर्पूत रहे और उन्हें कभी भुलाया नहीं जा सकता वो हर भारते जनता पार्टी के कार्यकर्टा के दिल में जीवित रहेंगे उत्रप्रदेश पिछडवर्ग आयों के सदा से ग्रीश वर्मा ने कहा कि उन्हें की इमानदारी करता वे निष्ठा पुशल नेत्रत वराष्ट प्रेम की भावना हमें सदा राजनेतिक जीवन में राष्ट हित सवरों परी के भाव के साथ चलने के लिए प्रेडित करती रहेगी हमारे उत्तर प्रदेश के पूर मुख्य मंत्री और गवनर हिमाचल प्रदेश के गवनर हमारे राम भक्त शर्दे कल्यान सिंग जी की शोग सवा भाजपा कालेले पर रखी गई थी ऐसे राम भक्त कल्यान सिंग जिन्होंने राम मंदरी के लिए अपनी सत्या त्याग दी मैं उनके चर्णों में बार बार नमन करता हूँ और उनके चलाईवे आधर और जो उन्होंने हमें शिक्षा दी उस पर चलने का पूर्ण सबके नेता उत्तर प्रदेश के यह शश्मी पूर्व मुक्ह मंतरी पूर्वराज जपाल पाधरी कल्यान सिंग जी जो त्रेता में भगवान भ्रत ने राम के प्रत अपनी सरद्धा विक्त की समर्पित कर दिया आज उनी के पराकर्ण के कारण आज भगवान स्रीजी राम के भबमें मंदिर का निर्माद हो रहा है जो राष्ट के मंदिर का करतब्य को पूर करते हुए हम सब कार्करता没有 को अर्जा देगा और हम सब कारकरता मानि कलनार सींजी के बताए रास्ते गाओं गरीब किसान के लिए जो भी हो तका है वो अपने कर्तब ब्योपा निर्वान करें असल में यहां भारती जन्ता पार्टी मुरदबाद के इस कारियाले पर एक ऐसे महान नेता को शद्धान जी देने हम सभी लोग अपस्थित हुए है जिसने एक बहुत बड़ा रास्त वादिता के लिए रास्त के लिए हिंदू धर्म के लिए भगवान श्रीराम के नाम पर जितना भी कारें उन्होंने किया है मेरे खिया से इतिहास में पहली बार हुआ है और भारती जन्ता पार्टी जो आज अपने चरम पर है उनका बहुत बड़ा नीव के रूप में काम किया है तो आज शद्धान जी में हम सभी के लिए ये है कि 1991-1999 में दो बार राज करने के बाद जब बावरी मस्जिद डिमॉलिश हुई थी ढही गई थी तो उस समय भी आपने देखा होगा कि सत्ता का बिना मोह लिए उन्होंने सत्ता को छोड़ दिया और कहा कि मेरे राम सेवकों पर किसी परकार की आच नहीं आनी चाहिए अधिकारियों को साफ उनका कहना होता था कि अगर कोई भी मेरा कारे करता अगर कारे के लिए आता है सही कारे होता तो निश्चित तोर पर करिए और गलत होता है उसको कताई मत करिए तो आज निश्चित तोर पर उसके लिए सच्ची शद्धानजली है कि वह उनके बताय हुए मार्ग पर उनके आदर्शों पर हम लोग खरे उतरते हैं तो ये उनके लिए सची सद्धान्जिली होगी। अगर उतरते हैं तो ये उतरते हैं तो पूरे देश के लिए केवल मैं मानता हूं इस मंदिर बनाने काम मुख रूप से कलिया था। हो जाता तो मुझे लगता है इस से बड़ा उनके लिए कुछ उगदर्म नहीं होता। पब्लिक टीवी आपकी आवाज